गाइज आज के इस magic वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं एक ऐसा magic जिसे देखने के बाद आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी और इस magic को करना काफ़ी ज़्यादा आसान भी है। अगर आपने वीडियो एंड तक देखा तो आप आसानी से इस magic को सीख जाएंगे। और सबसे अच्छी बात इस magic की ये है कि इस magic को करने के लिए आपको कोई सामान परचेज नहीं करना, कोई प्रैक्टिस आपको नहीं करनी है। इस वीडियो को देखने के बाद से ही आप इस magic को आसानी से कर पाएंगे। और इस magic को करने के लिए आपको कुछ भी खास नहीं चाहिए, आपको किचन से लाना एक गिलास, एक सिंपल सा मैच बॉक्स और एक सिंपल सा रबर बैंड। और आपके पास अगर ये सामान है तो आप आसानी से magic कर पाओगे ये वीडियो देखने के बाद से। तो चलिए गाइस जल्दी से देख लेते हैं क्या है ये magic और इसे आप लोग कैसे कर सकते हैं। इसी वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा भी, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहना। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो इस magic को करने के लिए मेरे पास एक सिंपल सा छोटा रबर बैंड है, ठीक है, और ये बिल्कुल से इंटैक्ट है, कहीं से भी कटा फटा ये नहीं है। इसके अलावा मेरे पास एक सिंपल सा मैच बॉक्स है, ठीक है। मैच बॉक्स के अलावा मेरे पास एक खाली स्टील का गिलास है, देख सकते हो गिलास बिल्कुल से खाली है। और सबसे बड़ी बात, इन तीनों सामान के अंदर किसी भी टाइप की कोई ट्रिक वगैरह मैं नहीं करी है, कोई गिमिक इस magic में मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ। पूरा घर का सामान है जो आपको आसानी से आपके किचन में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए magic स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहूँगा यहाँ पे कि अगर मैं इस रबर बैंड को मैच बॉक्स के ऊपर कुछ इस तरीके से दो बार मैं राउंड कर दूँ, यानी चढ़ा दूँ, ये देख सकते हो डबल मैंने चढ़ा दिया है यहाँ पे रबर बैंड को, ठीक है। अगर मैं ऐसे दो बार रबर बैंड चढ़ा के इसे डाल दूं ग्लास के अंदर, थोड़ा सा करूं magic, तो क्या ये rubber band automatically match box से बाहर आ सकता है? आप देख सकते हो आसानी से ही नहीं निकलेगा, ऐसे भी नहीं निकलेगा, इसे खींच के निकालना पड़ेगा तब ये रबर बैंड निकल सकता है, ठीक है। लेकिन आपकी आंखों के सामने मैं करने वाला हूं यही magic, काफ़ी कमाल का। ये देखिए, सबसे पहले मैं इस रबर बैंड को इस मैच बॉक्स के ऊपर चढ़ा देता हूं, ठीक है। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे रबर बैंड को चढ़ा दिया है दो बार इस मैच बॉक्स के ऊपर, ठीक है। और अब मैं डालता हूं इस मैच बॉक्स को इस गिलास के अंदर आपकी आंखों के सामने, ठीक है। मैच बॉक्स को मैंने डाल दिया ग्लास के अंदर, करता हूं यहाँ पे थोड़ा सा magic, आबरा कडाबरा गिली गिली छू। तो गाइज magic हो चुका है। चलिए देख लेते हैं मैच बॉक्स को बाहर निकाल के। ओ माय गॉड गाइस, देख सकते हो मैच बॉक्स पे कोई रबर बैंड नहीं है। तो गाइस रबर बैंड गया कहाँ? रबर बैंड इसके ऊपर नहीं है। तो चलिए एक बार ग्लास को चेक कर लेते हैं। देख सकते हो ग्लास के अंदर यहाँ पे रबर बैंड है, यानी हमारा जो रबर बैंड है ऑटोमेटिक इस मैच बॉक्स से निकल चुका है। तो गाइस ये magic कैसे हुआ, कैसे आप लोग इसे कर सकते हैं बड़े आसानी से, काफी कमाल का magic है। इसी वीडियो में अभी मैं आपको बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए।
तो गाइस इस magic के पीछे का secret है काफी सिंपल। इस magic को करने के लिए आपको एक सिंपल सा मैच बॉक्स यानी माचिस और एक सिंपल सा रबर बैंड, ठीक है, छोटा वाला रबर बैंड। और इसके अलावा आपको एक चीज और चाहिए, वो है एक सिंपल सा स्टील का ग्लास, ठीक है। ट्रांसपेरेंट ग्लास नहीं होना चाहिए, बाकी कोई भी ग्लास चल जाएगा इस magic को करने के लिए। तो चलिए अभी आपको जल्दी से बताता हूं कि कैसे इस magic को आखिर मैंने किया था और कैसे आप इसे कर सकते हैं। तो चलिए, मैंने क्या किया था गाइज, यहाँ पे स्टार्टिंग में तो आपको दिखा दिया कि ऐसे करके रबर बैंड को मैं दो बार चढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये सिंपली मैंने दो बार चढ़ाया था, लेकिन जब मैंने इससे magic करने से पहले दोबारा चढ़ाया तो कैसे चढ़ाया, यहाँ पे एक छोटी सी ट्रिक थी। तो मैंने क्या किया था कि कुछ इस तरीके से रबर बैंड को यहाँ पे अंगूठे से दबाया और दबाने के बाद इसे खींचा, खींचने के बाद कुछ इस तरीके से इसे घुमाया और घुमाने के बाद यहाँ पे अंगूठे के नीचे इसको दबाया और फिर से मैंने ऐसे इसको चढ़ा दिया। तो एक्चुअली गाइज ये रबर बैंड यहाँ पे दो बार नहीं चढ़ाया है, ये ऑलरेडी बाहर ही है। देखिए देखिए ऑलरेडी बाहर, एक बार फिर से मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसे रखना है आपने और ऐसे इसे खींच के और ऐसे इसे घुमाना है रबर माचिस के ऊपर, और फिर यहाँ पे आपको ये पकड़ लेना है। पकड़ने के बाद इसको यहाँ पे ऐसे एक बार घुमा देना है। तो गाइस ये जो रबर बैंड है ऊपर ही है मैच बॉक्स के, ठीक है। हमें ऐसा लगता है देखने में कि ये दो बार मैंने चढ़ाया है, लेकिन रबर बैंड मैंने यहाँ पे पकड़ा हुआ है, ठीक है। देखिए खोल के दिखाता हूँ, ये देखिए ये बाहर ही है, ये दो बार नहीं चढ़ाया है, ठीक है। तो जब इसे मैं मैच बॉक्स को डालता हूँ कुछ इस तरीके से चढ़ाने के बाद, देखिए एक बार फिर से मैं आपको चढ़ा के दिखा दूँ, कुछ इस तरीके से ऐसे पकड़ा और इसको ऐसे मैंने चढ़ा दिया, और इसे जब मैं डालता हूँ कुछ इस तरीके से तो इसे मैं छोड़ देता हूँ। तो ऑलरेडी गाइज जो रबर बैंड था वो मैच बॉक्स के बाहर हो जाता है।